राजेशला सेंटर में आप लोगों का स्वागत है आज हम लोग अब तक के SC-ST Act पे जिसे Atro City Act कहा जाता है जितना भी वीडियो मैंने इस चैनल पर अपलोड किया है उनमें से सबसे महत्पूर वीडियो यह है एक एक लाइन इसको आप लोग देखिएगा मिस मत करिएगा जो लोग तैयारी कर रहे हैं कमप्टेशन की अगर वो न्याइक सेवा की तैयारी कर रहे हैं और कहीं स्लेबस में है तो उनके लिए जो बच्चे सिविल सेवा की तैयारी कर रहे हैं जो लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं वो किसी भी कोट में कर रहे हो चाहे लोवर कोट में हो चाहे हाई कोट में हो इवेन सुप्रिम कोट और जो लोग S.C.S.T. Act लगाए जाने से पीडित हैं या जो लोग S.C.S.T. Act के तहत F.I.R. दर्ज करवाते हैं यानि कहने का मतलब यह है कि सभी लोगों के लिए जो डारेक्ट या इंडारेक्ट इस प्रोवीजन से जुड़ा हुआ चाहे वो कंप्टीशन का बच्चा हो चाहे वो ब्यक्तिगत पीडित लोग हो या जो लोग S.C.S.T. Act के तहत अपराध दर्ज करवाते हैं अनुसूची जात्यों जन्जाती के समाज के जुर लोग है पूरे अनुसूची जात्यों जन्जाती अत्याच्चार निवारण अधनियम 1989 का यह निश्चोड यह समझे पूरे S.C.S.T. Act को ठीक है यहां मैंने नहीं लिखा है 1989 इस पूरे Act का यह निश्चोड है निश्चोड समझे यह पूरा Act है कि नेभू है और मैंने क्या किया है उस नेभू को गार के जूस बना दिया पूरे अधनियम का निश्चोड है जितनी महत्पूर्ण चीजे हम सब को निकाल लिया हू और इस वीडियो के माध्यम से एक एक चीजे आपको बताऊंगा साइद कोई इस तरह से आपको बताएगा नहीं और बताएगा तभी जब उसको ग्यान होगा तो आएए हम दों देखे कितने लगवन 14-15 भागों में मैंने बाटा है इसको कितने भागों में 14-15 भागों में बाटा है कि जब किसी बेक्ति पर S.C.S.T. आयक्ट का मुकदमा हो जाता है तो क्या परभाव होता है जिसे एक समाज में इस आयक्ट को लेके डर भी है लोग अच्छे परभाव हैं कितने बुरे परभाव हैं मतलब कि कितना डर है कितना इसके लगने पर दर्द होता है कितना दर्द नहीं होता है या इस सारी बातों को इसमें बताया हूँ मैं बिनर्म निवेदन है सभी लोगों से कभी भी इस आयक्ट का ना तो इस समाज के लोग और ना ही जो अन्य समाज के लोग हैं कोई भी इसका मिस्यूज ना करे ठीक है जो कानून है कानून गलत होने पर अपने हिसाब से काम करता है उसको अपने हिसाब से काम करने देना चाह बेक्तियों में कोई भेदभाव नहीं किया गया है सब इंसान है उसी इंसानियत का दर्जा ना मिलने की वजह से ही इस आइक्ट को भी बनाया गया ठीके कि वो इंसानियत का जो दर्जा है वो बना रहे तो आईए हम लोग एक एक करके देखते हैं हाँ एक और आप लोगों के खुस खबरी है कि हमारे यहां केवल इस तरह के वीडियो ही नहीं बनाया जाते हैं बलकि PCSJ की, HGS की या APO की यनि नियाईक सेवा की तैयारी भी कराई जाती है जो लोग LLV कर रहे हैं या कर चुके हैं वो आगे भविस में क्या करें इस नंबर पे संपर कर सकते हैं उनको सही गाइडेंस दिया जाएगा और जो लोग PCSJ या HGS या APO के बारे में पहले से जानकारी रखते हैं हैं वो इस नंबर पे संपर करके क्लास के कर सकते हैं हमारे हाँ offline क्लास की भी ब्यवस्था उपलब्ध है आप अपनी सुधानुसार जो है क्लास जॉइन करके लो अधिक्सेदिक गैनरिव करके अपनी सपने को साकार सकते हैं अज़र sahip सबसे पहले मैंने यहां पे लिखा कि हैंै सिचल निकार इन 1929 का यह कानून मैंने लगाए जाने का परुवा यहिस इस आएक्ट के लगाया जाने का प्रवाव होता है सबसे पहले मने लिखा राहत रास का प्रावधान जब ये आग किसी बेक्ति पर लगाया जाता है यह इस अधनियम के तहट एफाईयार दर्ज होता है तो उसे एक निश्चित रकम एक निश्चित अनुपात में ठीक है प्रदान किया जाता है जिससे वो बेक्ति अपनी केस क को लड़ सके और अपनी आजीविका को चला सके ये राहत रास किसी को धन्वान बनने के लिए नहीं दिया जाता है बलकि उस समाज के लोगों को दिया जा रहा है जो सदियों से ही आर्थिक वो सामाजिक आर्थिक और राजनेतिक रूप से पिछड़े विये हैं हाँ यद् बिकास के मुख्य धारा में आ गया नहीं ये बात अभी नहीं कही जा सकती हैं तो राहत रास का प्राउधान है कितनी राहत रास मिलती है ठीक है आठ लाग साहे आठ लाग हर रुपे तक का मैक्समिम देने का प्राउधान है नोकरी तक दे जाने का प्राउधान है ठीक है एफाई यार दर्ज होने पे कुछ परसंटेज मिलता है कुछ चार्ज सीट पेस होने पे मिलता है रेप के दसाओं में मेडिकल लगाय जाने पे मिलता है मामला कुछ दसाओं में डिसाइड होने पे मिलता है कुछ दसाओं में जो है दो सिद्धी पे मिलता है तो अलग-अलग कंडिशंस है मैंने अलग-अलग वीदियो जो है इस पर बना रख्त है इस पर अलग-अलग दिराहत राश कब किसमे कितना मिलता है किस धारा लगने पर कितना पहलं सा मिलता है यह आप लोग खुद वहां से जाके दिया करिए कि सर वेडियो आपने बहुत अच्छा बनाया मेरे समझ में आया या समझ में नहीं आया तो यही कमेंट कर दो कि सर वेडियो आपका बहुत रद्दी है मेरे समझ में नहीं आया चलिए दूसरा उप्चार क्या अपराध संगे होगा यहीं सारे के सारे अपराध क् सी विक्तिप पर लग जाता है, तो सारे अपराद कॉगनीजेबल हो जाते हैं, जो अब बहुत सारे लोग जो गाउं, ग्रामीर के हैं, जो नहीं पढ़े लिखें, वो नहीं जानते हैं संगे क्या होता है, दो तरह के अपराद होते हैं, संगे उन जमानतिये और आ संगे उन आ जमानतिये यह जो अपराद गंभीर होते हैं उनको संगे कहलाता है इंगलिस में कोगनीजेबल और जो कम गंभीर होते हैं उनको नान कोगनीजेबल कहा जाता है और जो कम गंभीर हैं उनको नान बैलेबल होते हैं यह जमानतिये होते है जो कम गम भेर अपराद होते हैं उनको जमानती कहते हैं बैलेबल कहते हैं तो अपराद संगे होगा जनी संगे अपराद होने पे क्या होता है कि IPC की कोई भी धारा लगी हो इससे मतलब नहीं है अगर SCST लग गई तो पुलिस अधिकारी को बिना वारंट के यनि मजिस्टेट के बीना आदेश के ही गिरफतार करने की पावर है उस आरोपी को और इन्वेश्टि गेशन यनि विवेचना करने की पावर है ठीक है? तो ये दो पावर परमुख पुलिस अधिकारी को मिल जाता है और FIR दर्ज करने की power है, तो FIR दर्ज करने की power बिना वारंट के गिरहतार करने की power और विवेचना करने की power यह 3 power पुलिस अधिकारी को अपने आप मिल जाते हैं, इसमें मजिस्टेट से कोई आदेश या कोई permission लेने की जरूरत बिल्कुल नहीं होती है यद्यव की संगे अप्रो एश्टी एक्ट के तहत एफाई यार दर्ज करवाने पर भी पुलिस वाले खुद से एफाई यार नहीं दर्ज करते हैं जबके पूरा का पूरा संगे अपराध है उनको दर्ज करना चाहिए ठीक है कभी-कभी लोग नहीं भी करते हैं परिशार करते हैं चलिए दूसरा यहां मैंने लिखा है कि विशेश कोट यों विशेश थाना इस S.C.S.T. Act के तहत मामले को देखने के लिए विशेश न्याजाले बनाये जाने का प्राउधान किया गया है अलग से S.C.S.T. कोट बनाया जाता है लगभलभग बरतमान में हर जिले में आपको स्पेसल S.C.S.T. कोट मिलेगा जो सत्र न्याजाले के समकच होता है इसी तरह से विशेश थाना भी बनाये जाने का प्राउधान है यह सब धारा 14 में विशेश कोट और धारा 9 में स्पेसल थाना बनाये जान को मिल जाएगा तो आप सिधे अपना मामला वहीं ले जाकर के सिकायद दर्ज कराईए जैसे महिला थाना आप देखते हैं महिला को कोई दर्द पेड़ा है तो अपनी दर्द पेड़ा है तो अपनी दर्द पेड़ा वहां जाके बया करें से थाने पर और उसके बाद अगल इसको देखते चलिए मिस मत करिएगा बहुत महत्पूर है यह हर एक बेक्ट के लिए मैंने पहले ही बता दिया है समय निकाल के जरूर देखते रहे ठीक है नहीं एक बार में देख पाते हैं दो बार में देख लिए कि देखना मत भूलिए तो अपराद आ जवान के यह इस अ जमानत पर छोड़े या ना छोड़े ठीक है हाँ अब इसी में मैंने बताया है अलग से वीडियो बने हुई है कि sashty act लगने पर जमानत कब होती है कब नहीं होती है क्योंकि मामला अगर गंभीर है तब तो बेल नहीं मिलती है ठीक है कोड बेल नहीं देते है लोग कोड भी जल्दी नहीं मिल पाता है लेकिन अगर मामला कम गम्भेर हैं तो अक्सर बेल लोग कोट से भी मिल जाता है तो इस पे भी आलग से वीडियो बना हुआ दूसरा है जिला बदर यानि जब किसी बेक्तिक पे ये संदे होता है कि वो CST Act के तहत अपराद करने वाला है इसे जगहों पे जहां इस समाज के लोग रहते हैं तो जिला न्याजाली न्याजाले के सामने यानि CST कोट को ये पावर मिला हुआ है कि उस बेक्तिक को जिला भी सकता है कि आप उस जिले में नहीं रह सकते हो ठीक है जिस पर संदे हो कि वो प्राद करेगा और अगर वो इस आदेश का उलंगहन करें न्याजाले का यहां डियम को पावर नहीं दिया निखेगा दियम को पावर तम मिलेगा जब गुंडा अक्ट लगे और अगर उस न अधनियम के तहाते ने से एश्टी एक लगने पे अपराध में समझहोता नहीं हो सकता है यह कि इसका काट लोगों निकाल रखा है लेकिन लीगली तोर से आप कोड के माधियम से इसमें समझहोता नहीं कर सकते हैं आई पीशी का क्योवल अपराध का आरोफ हो तो कंपाउं रखे हैं कि पार्टी को समझहोता कर लेते हैं पैसा दे करके मान मुनवल करके जैसे भी पार्टी सहमत हो जाए तो अपने बयान को वापस ले लेते हैं बयान को वापस ले लेंगे गवाही देंगे रहे मामला कमजोर हो जाता है खत्म हो जाता है लेकिन लीगली तोर से जो कोई वेक्ति दोसी हो जाता है तो इस CRPC की धारा 360 मैंने यहां लिखा है दोसी हो जाने पे 360 में प्राउधान है कि उसे वेक्त को डांट डपट के छोड़ा जा सकता है बिना सजा दिये या कुछ दसाओं में उसे परिविक्षा पे छोड़ा जा सकता आधिक्तम 3 साल के लिए जो सजा का परकार नहीं होता है जिनि उसको जेल नहीं भेजा जाता है छोड़ दे जाता है घर पे आ जाता है आदमी कुछ सरते लगा दी जाती है कि कोई अपराध हुगरा नहीं करेगा कुछ समय तक सांती बनाय रखेगा तो यह 360 की कारवाई SCST Act लगने पर नहीं हो सकती यनि अगर 3 SCST Act लगने पर आप दोसी पाए जाते हैं तो सजा आपको निश्ची तोर से दी जाएगे अब मिनिमुम सजा 6 महीने जरूर है जिनि अगर SCST Act का कोई दोसी हुआ तो 6 महीने जेल जरूर रहेगा लेकिन अगर वो कोई ऐसा बेक्ति है जिसकी उमर 18 वर्ष से कम ह महिला नहीं 18 वर्ष से कम आयू का कोई विवेक्ति हुचा है वो महिला हो या पुरूस तो 360 के तहत उसे बिना सजा दिये भी छोड़ा जा सकता है चलिए और कोई ची विशेष जानकारी लेना तो आप इस नंबर पे संपर करके ठीके विशेष जानकारी प्राप्त कर सकते ह पूर दो सिधी के बारे में लिखा हुआ है कि अगर कोई विखती इस अधनियम के तहत एक बार दोसी हो गया है और दुबारा फिर वो इसी अपराद के लिए दोसी होता है तो कम से कम से एक साल की सजा तो दी ही जाएगी फर्स टाइम पे मिनिमम सजा छे महीने है, कम से कम छे महीने, बहुत सारी धारा हैं जिसमें सजाएं जादा हैं, लेकिन सिकंड टाइम पे अगर कोई बेक्ति सदनियम के तहट दोसी पाया गया, तो मिनिमम सजा एक साल पलस जुर्माना भी है, ये धारा तेरा कहते है, दूसरा उपधारना, बहुत महत्मुल यहां कोट को कुछ चीजों को प्रिजूम करने की पावर है, मान लेगा कोट बिसाबित करनी की जरूरत ही नहीं है पाटी को, गवाही देनी की जरूरत ही नहीं है, खुद मान लेगा ये बात सही है, जैसे अगर किसी बेक्ति ने S.C KST के खिलाप अपराद करने के लिए किसी दूसरे बैक्ति को कोई सहायता दिया है कैसा आर्थिक सहायता पैसे से सहायता किया है तुम परिशान नहों हम तुम्हारा काम देख लेंगे जा उसको मार पीट दो मतलब कि आर्थिक सहायता दे करके किसी बैक्ति से आपने इस समाज की लोगों के बीरुद कोई अपिराद करवाया है अब य Caleb क्या होता है अगर इसी कोई बात आएगी तो आप वीडियो मिस नंबर मैंने पहले दे दिया है आप यहां से जो है संपर्क करके विसेश जनकारी ले सकते हैं बाकि जो लॉक ए श्टुडेंट हैं वो लोग इस बात को अच्छे से समझ रहे हैं दूसरा अगर कोई समूह में अपराद किया गया है अगर कोई समूह में अपराद किया है लोगों ने और पहले से कोई सामपत्तिक विबाद चला है घर को लेकर जमीन को लेकर के कोई पहले से विबाद चला है S.C.S.T. और अन्य समदाव के बीच में और समुह में कई लोगों ने हमला किया है मारा पीता है गाली गुलूच किया है तो ये माना जाएगा कि सब लोगोंने सामान आशाय से वो कार किया है या सामान उदेश से वो कार किया है यनि 1334 या 1314 का प्रिजमसन कर लिया जाएगा अब जो लोग पढ़े हुई हैं वो इस बात को अच्छे से समझते हैं यहां पर कोट यह मानेगी कि आपको यह पता है कि अगला बेक्ति अनसूची जात या जनजाती कहा है अगर आप कहते हूं कि साहे मुझे यह नहीं पता है कि वह CSD काष्ट का बेक्ति है तो कोट यह आपको साबित करना पड़ेगा कोट यह मानेगी कि हो CSD काष्ट का बेक्ति है यहां परिजमसन्ण चलता है ध्यान दियेगा कितनी महत्पूर पॉइंट है कि अगर कोई बेक्ति ये कह देता है कि साहिब हमनसुची जाट जन जाती के हैं और ये चार सीट बन गई अगला कहता है पोट में जाकर के साहिब मुझे नहीं पता था ये सेस्टी समाज के हैं तो आपको ये साबित करना पड़ेगा कि सेस्टी समाज का नहीं था मुझे इस बात की जानकारी नहीं था अगर नहीं साबित कर पाओगे तो मान लिया जायेगा कि आपको जानकारी थी और फिर आपी सधनियम के धिन दोसी हो जाएंगे चलिए थोड़ी सी तवेत खराब है बहुत तेज तर्रार आवाजों में मैं नहीं बोल पा रहा हूँ फिर भी चलिए आप लोगों के लिए काम चलाओ भासा तो बोल ही रहा हूँ उम्मीद है आप लोगों को समझ में भी बाते आ रही होंगी आवाज हमारी थोड़ी से भनभना भी रही होगी क्योंकि पिछले दो दिन से तवेत खराब चल लही थी तो चलिए आप लोग वीडियो पे कमेंट जरूर करिएगा कमेंट करके बताएगा सर ने आप जो वीडियो बनाया है वो कितना अच्छा है हाँ नई समझ में आएगा तो ये भी कमेंट कर दिजएगा सब वीडियो बिल्कुल आपका खराब है खाट चलिए देखिएगा पूरा वीडियो ठीक है फुरसत करसमें निकाल के देखिएगा बहुत महत्मूर पॉइंट पूरे आइक्ट का निचोड है फूरे अद्मियम का निकोड है और हमारे यहाँ कीवल यही चीज नहीं बताई जाते हैं बलकि कानून की तैयारी भी कराई जाती हैं हमारे यहां से कई सारे बच्चे सेलक्ट हो रहे हैं आप लोग भी जो ललवी कर रहे या कर चुके हैं जो करने के लिए सोच रहें वो करें और online class जोइन करके अधिक से धीक ज्यान अर्जित करके अपने सपने को साकार करें आईए तो सारी जानकारिया आपको इस नंबर पर मिलेगी आप इस नंबर पर संपर करिए आपको सारी जानकारिया दी जाएंगी चलिए 360 आपने भी देख लिया पूर्दो सिद्धी मैंने बता दिया प्रियमसन भी बता दिया अगरिम जमानत नहीं हाँ अगर SST Act का मुकदमा आप पे लगने वाला है या लग चुका है तो अगर आप हाई कोट या कोट आप सेसन में धारा 438 CRPC के तहत अगरिम जमानत के लिए जाना चाहते हो कि बिना आरेश्टिंग हुए हमें जमानत मिल जाए तो ऐसा कोई प्रावधान नहीं है अगरिम जमानत आपको नहीं मिलेगी यहीं कुल मिलाके आपको आरेश्ट होना पड़ेगा यहीं कोट में आपको स्रेंडर करना ही पड़ेगा अगर अपराद कम गंभेर है तो आपको बाहर से बेल मिल जाएगा मतलब कोट में आप खड़े होंगे लाकप में उसी दिन बिना कोट में गए आप अगर सूचें घर बैठें हम जमानत करवा लें हाई कोट से अगरिम जमानत ले आए तो ऐसा कोई प्रावधान नहीं है बना कर दिया गया है धारा थारा और ठारा कापे इस पे डिटेल से दो तीन वीडियो आज रेडी चैनल पे बनाया जा चुका है जो आप लोग वहां से जाके देख सकते हैं अगला संपत्ती का संपहार यारे ये देखी कितना महत्पूर सजा है SCST Act लगने पे During Proceeding या After Judgment कोट को ये पावर है कि उस आरोपी बैक्ति की जिस संपत्ती के संद्रफ में अपराध हुआ है चल या अचल संपत्ती को संपहरित करा सकती है या जपत करा सकती है और वो संपत्ती राजसरकार के हो जाएगी या उस संपत्ती को During Proceeding Attach करवाने की भी पावर है राजसरकार को जिस संपत्ती से विबाद हुआ है और उस संपत्ती को Last Time पे जब मामला Decide होगा तब जो जुरुमाना उस पे लगाया गया है उसे में काट लिया जाएगा सेस वापस कर जा सकता है या राजसकार के पक्ष में संपारित हो जाएगा ये भी बहुत महत्तों प्रोवीजन है दूसरा पूर्वा मंजूरी अगर किसी बैक्ती पर S.A.S.T. Act के तहद मुकदमा दर्ज होता है तो वहां किसी से परमीशन लेने की जरूत नहीं है पूलिस अधिकारी को ग्रफदार करने की पावर है बिना मंजूरी के ही ग्रफदार करने की पावर है अगला F.I.R. जर्ज ना होने पर थानेदार पर F.I.R. ये भी धाराचार में लिखा हुआ है ये थानेदार F.I.R. नहीं दर्ज करता है तो ये भी अपराद है और उस थानेदार पर धाराचार के तहट S.C.H.T. Act के तहट मुकदमा दर्ज कराया जा सकता है जिसमें मिनिमम 6 माह का सजा है जो एक साल तक का हो सकता है यहां यहां बताना संभव नहीं था कि जब इस अधनियम के तहत फाइयार दर्ज होता है तो उसका विवेचना है वो SI नहीं करता है यहनी दरोगा नहीं करता है कौन करता है CO को पावर होता है जिसको Deputy majesty कहते हैं तर्किल ऑफिसर भी कहते हैं उनको पार होती है बेवेचना करने की दूसरा ये नहीं कि आपको जाना पड़ेगा वही विवेशना इसमामले की करेंगे वही रिपोर्ट कोट में पेस करेंगे फिर यहाँ IPC की कुछ धाराएं और कुछ अध्याई लिखे हुए हैं जैसे IPC का अध्याई 3, अध्याई 4, अध्याई 5, अध्याई 5 का अध्याई 23 इसके प्रोविजन्स IPC यहाँ CCST Act पे भी लागू होते हैं और धारा 34, धारा 149 यह भी लागू होता है यहाँ से यहाँ त यहाँ सेक्षन है यहाँ IPC का फिर से समझेगा हो सकता है थोड़ा सा लाइट चली गई थी बीच में तो दिखता सुई होगी आप लोगों को IPC का अध्याई 3 यहीं दंड के प्रकार की बात करता है चार जंडल एक्सेप्षन पांच दुस्प्रेरण पांच का अपराधिक सड़यंत्र 23 अपराधिक प्रेयत्र की बात करता है अगर इस अधनियम के तहत भी कोई बेक्ती अपराध करेगा तो सजा का नियम वही चलेग जो IPC के ध्याई 3 में है जनरल एक्सेप्षन में अगर कोई बेक्ती आता है तो उसको बचाओ मिलेगा पांच दुस्प्रेरण कोई करेगा तो वह भी दोसी होगा पांच का कोई अपराधिक सड़यंत्र करेगा इन दो चाल लोग मिलके सहमत होते हैं अपराध करने के लिए तो उन पर भी एक केस बनेगा और तेईस अगर कोई बेक CST Act के ताथ अपराध करने का परयाप्न करता है तो भी अधरियम उसके लगेगा और धाराच्योंतिस 114 सामान नियासे और सामान उदेश का भी नियम लागू होता है ये बात कहां लिखे धा मैंने कोशिस किया आप लोगों को बेहतर तरीक समझाने के लिए पूरे CST Act का परभाव बताया कि जब ये अधरियम लागू होता है तो इसका परभाव क्या होता है ठीक है मैं मेल मेल परभाव को यहां पर बता दिया हूं कुछ एक प्रोविजन छूट गए है अगर आपक करके उसके लिए भी जनकारी प्राप कर सकते हैं चलिए धन्यवाद